Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, कई बार क्या होता है कि जब आप मोटरसाइकिल में एक्सेलेरेटर लेते हो या फिर आप मोटरसाइकिल को हाई स्पीड पे चलाते हो तो उस वक्त आपको मोटरसाइकिल से vibration फील होता है। बहुत बार ये जो vibration होता है वो front से आता है, बहुत बार पीछे से आता है और बहुत बार मोटरसाइकिल के सेंटर से आपको vibration फील होता है। वैसे vibration को Hindi में कंपन कहते हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको डिटेल में बताऊंगा कि मोटरसाइकिल से vibration किन किन कारणों से आता है। तो वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। अब फ्रेंड, जो प्राइम रीज़न है, जो मेन रीज़न है, जो मोटरसाइकिल से जिस वजह से vibration आता है वो है टायर्स। देखिए, कई बार क्या होता है कि या तो front का टायर हो या तो रेयर यानी कि पीछे का टायर हो, जब टायर जो है वो unbalanced हो या फिर जो टायर में ट्रेड्स होते हैं वो Uneven हो, यानी कि टायर में एक साइड में ट्रेड्स ज़्यादा हो दूसरे साइड में कम हो, तो इन सब कारणों से क्या होता है कि जब आप एक्सेलेरेटर लेते हो या जब आप हाई स्पीड में चलाते हो तो ये जो टायर होता है Uneven ट्रेड्स की वजह से और अनबैलेंस होने की वजह से इनका बाउंसिंग होता है। एक साइड से ये ज़्यादा बाउंस करते हैं, एक साइड से ये कम बाउंस करते हैं और ये प्राइम रीज़न बन जाता है मोटरसाइकिल को चलाते वक्त जो हमारा vibration हमें फील होता है। अब दूसरी तरफ क्या है कि टायर से जुड़ा हुआ होता है रिम, ठीक है। तो जो रिम्स है आपके मोटरसाइकिल के, आपको वहाँ पे भी चेक करना है। अगर आपको जो रिम होता है वहाँ पे छोटा सा भी डेंट दिखाई दे या किसी तरह का बेंड दिखाई दे तो उस छोटे से बेंडिंग के वजह से भी क्या होता है कि vibration होता है जब आप मोटरसाइकिल को चलाते हो, क्योंकि ये जो रिम का बेंडिंग है वो जो हमारा टायर है उसे अनबैलेंस्ड कर देता है और इवेंचुअली हमारे मोटरसाइकिल से हमें जो vibration है वो फील होता है। अब टायर और जो रिम है उसे चेक करने के बाद आपको सीधा जाना है ब्रेक caliper में। अगर आपके मोटरसाइकिल में डिस्क ब्रेक है तो चाहे front डिस्क ब्रेक हो या पीछे का डिस्क ब्रेक हो, तो जो ब्रेक caliper होता है उस ब्रेक caliper के अंदर में जो ब्रेक पैड होता है अगर वो स्टिकी हो, यानी कि वो ब्रेक पैड लगातार जो ब्रेक डिस्क का रोटर है उसके साथ लगातार कांटेक्ट में रहेगा, तो उससे क्या होता है कि जब लगातार आप गाड़ी को चलाते रहते हो और भले ही आप ब्रेक लीवर को छोड़ भी देते हो, उस वक्त क्या होता है कि जो ब्रेक रोटर है उसका फ्रिक्शन ज़्यादा होता है, उसमें हीट ज़्यादा जनरेट होता है और इवेंचुअली ये जो हमारा हीट है और जो स्टिकनेस है ब्रेक caliper का, उस वजह से क्या होता है कि जो व्हील है वो unbalanced होने लगता है, वो थरथराने लगता है इस तरह से, और इस वजह से भी आपको vibration फील होता है। और इसके साथ ही जो ब्रेक जो ब्रेक caliper अगर वो स्टिकी होगा तो आपका जो ब्रेक पैड है वो भी जल्दी ख़त्म हो जाता है, जल्दी ख़राब हो जाता है, उसका ब्रेक जो जो हमारा रबर है वो जल्दी वेयर आउट हो जाता है और रोटर भी जल्दी ख़राब हो जाता है। तो फिर आपको ब्रेक caliper को चेक करना है vibration के टाइम पे।
अब फ्रेंड्स, अगर आपको फील हो कि आपका जो मोटरसाइकिल में vibration हो रहा है वो पीछे से हो रहा है, front से नहीं हो रहा, पीछे से हो रहा है, आपने चेक किया टायर, रिम्स, ब्रेक caliper सब सही है, तो पीछे से vibration आने का जो मेन कारण होता है वो होता है चेन sprocket का ख़राब हो जाना। आप चाहे या तो front चेन sprocket हो या तो फिर पीछे का चेन sprocket हो या फिर दोनों भी ख़राब हो सकता है, क्योंकि जो चेन sprocket होता है वही चेन को रोटेट करते रहता है और पावर को पीछे के चक्के तक भेजते रहता है। तो चेन sprocket के ख़राब हो जाने की वजह से, वेयर आउट हो जाने की वजह से भी vibration होता है। इसके अलावा आपको चेन भी चेक कर लेना है कि चेन ज़्यादा टाइट तो नहीं है, उस वजह से भी vibration होता है। जब ज़्यादा टाइट चेन हो जाए तो चेन को भी आपको लुब्रिकेट करके रखना है। अब फ्रेंड्स, अगर आपको फील हो मोटरसाइकिल को चलाते वक्त कि आपको जो vibration हो रहा है वो मोटरसाइकिल का आपको सेंटर से फील हो रहा है, आप समझ जाओ कि या तो इंजन के अंदर से प्रॉब्लम है। अब जो इंजन के अंदर में बेसिकली जो प्रॉब्लम होता है, जो प्राइमरी प्रॉब्लम होता है वो होता है इस पिस्टन के वजह से। ये जो पिस्टन है वो बेसिकली करता क्या है, वो इस जो हमारा सिलेंडर होता है इंजन का उसके अंदर में इसका मूवमेंट होते रहता है, ठीक है। अब अगर ये जो हमारा पिस्टन है वो ज़्यादा ही स्टिकी हो जाए इस सिलेंडर के अंदर में, इस इनका जो फ्रिक्शन है वो ज़्यादा होने लगे, लुब्रिकेशन नहीं हो पाए, तो ये जो पिस्टन है वो क्या करता है, पूरा इंजन को वाइब्रेट करने लगता है, क्योंकि इसका बहुत तेज़ी से अप डाउन मूवमेंट होता है और ये जो पिस्टन है वो वजह बन जाता है मोटरसाइकिल के vibration का। इसके साथ ही अगर आपको जो crankshaft का जो बेयरिंग है, जो कि आप यहाँ देख भी सकते हो, ये जो बेयरिंग है अगर ये ख़राब हो जाए तो इससे भी vibration होता है। इसके अलावा अगर आपके इंजन के सिलेंडर के अंदर में मिस फायरिंग हो तो उस मिस फायरिंग के वजह से भी vibration होता है। वैसे मिस फायरिंग क्या होता है आप ये जानना चाहते हो तो इसके ऊपर हम डिटेल वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब फ्रेंड्स, कई बार क्या होता है कि इंजन के अंदर से नहीं, इंजन के बाहर में जो माउंटिंग होता है इंजन का वो इम्प्रॉपर हो या लूज हो तो उस वजह से भी vibration होता है, तो आप उससे भी चेक कर ले। और अगर इंजन के अंदर में जो टैपेट होता है तो टैपेट का क्लियरेंस सही नहीं हो, और अगर एक जो टैपेट है, एक जो वाल्व है वो उसका टैपेट ज़्यादा टाइट हो, दूसरे का ज़्यादा लूज़ हो, तो उस वजह से भी आपको vibration देखने को मिलेगा। तो ये सब इंपॉर्टेंट रीजन है जिसकी वजह से आपको vibration देखने को मिलता है। और इसके अलावा जो हमारे मोटरसाइकिल का हैंडल बार है, अगर उसका बेयरिंग जो है वो टूट जाए, ख़राब हो जाए, वो काम सही से नहीं करे, या जो हैंडल बार है उसका जो फिटिंग है वो सही नहीं हो, तो हैंडल बार भी बहुत बार वजह बनता है मोटरसाइकिल के vibration के लिए। तो फ्रेंड्स, ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे जो कि अक्सर मोटरसाइकिल में vibration को क्रिएट करते हैं। इनके वजह से जो बाइक है वहाँ पे कंपन ज़्यादा होता है। तो अगर आपके मोटरसाइकिल में ये प्रॉब्लम आता है एक्सेलेरेटर लेते वक्त या फिर हाई स्पीड में चलाते वक्त, तो आप इन चीज़ों को ज़रूर चेक कर ले और इस प्रॉब्लम को जल्दी से जल्दी ठीक कर ले, क्योंकि ये जो प्रॉब्लम है वो आगे जाके बहुत बड़ा प्रॉब्लम या मुसीबत खड़ी कर सकता है। तो फ्रेंड्स I am sure आज का ये वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल होगा, आपको कुछ नया सीखने को मिला होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.